नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सबसे पहले तो आप लोगों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दे, शेयर कर दे। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट्स मिलती रहे। सबसे पहले सूचना है, पचहत्तर हजार सहायक शिक्षकों की होगी भर्ती। समाचार पत्र में है तो उसको सुनाना ही होगा। और नीचे लिखा हुआ है कि योगी सरकार चुनावी वर्ष के चलते देना चाहती है अधिकाधिक नौकरियां। सहायता प्राप्त स्कूलों में छह हजार कर्मचारियों की भर्ती की भी योजना। प्रदेश के परिषदीय स्कूलों से लेकर के राजकीय महाविद्यालयों में शिक्षकों की वर्ष 2021 में बंपर भर्ती होगी। बेसिक माध्यमिक उच्च शिक्षा विभाग के राजकीय व सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में करीब पचहत्तर हजार शिक्षकों और छह हजार से अधिक कर्मचारियों की भर्ती की जाएगी। दरअसल प्रदेश के लिए 2021 चुनावी साल है, इसलिए योगी सरकार युवाओं को अधिक से अधिक सरकारी नौकरियां देना चाहती है। बेसिक शिक्षा विभाग ने लगातार तीसरे साल बड़ी संख्या में सहायक अध्यापकों की भर्ती की योजना बनाई है और इस साल पचास हजार सहायक अध्यापकों को भर्ती करने की तैयारी है। तो पचास हजार प्राइमरी के अध्यापकों की भर्ती इस साल आएगी। इसके अलावा सहायता प्राप्त स्कूलों में चार हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती के प्रस्ताव शासन में विचाराधीन है। बात हो रही है जूनियर माध्यमिक विद्यालयों की, एडिट जूनियर हाई स्कूल में जो भर्ती होनी उसकी। फिर नीचे लिखा है कि वहीं इन स्कूलों के लिए तीन हजार क्लर्क लिपिकों की भी भर्ती की योजना है। उधर माध्यमिक शिक्षा विभाग ने सात सौ उनतीस सहायक अध्यापकों की भर्ती का प्रस्ताव लोक सेवा आयोग को भेज दिया है। बात हो रही है एलटी ग्रेड की नई शिक्षक भर्ती की। यह भर्ती भी इसी साल होगी। इतना ही नहीं, विभाग ने 2018 में दस हजार सात सौ अड़सठ सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला था, लेकिन योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलने के चलते करीब पाँच हजार से अधिक पद खाली रह गए। इनके अतिरिक्त वर्ष 2020 में रिक्त हुए पदों का आकलन करके 8000 से अधिक सहायक अध्यापकों की भर्ती की योजना है। ये नई एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की बात हो रही है कि नई एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में लगभग 8000 और कुछ समाचार पत्रों में 10,000 लिखा हुआ है। 8 से 10,000 अध्यापकों की भर्ती हो सकती है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने 4,502 सहायता प्राप्त विद्यालयों में 15,308 सहायक शिक्षकों की भर्ती के लिए, यानी कि TGT और पीजीटी की संशोधित विज्ञापन की बात हो रही है, के लिए नवंबर में विज्ञापन जारी किया था, मगर आरक्षण निर्धारण में त्रुटि के चलते इस विज्ञापन को वापस ले लिया गया है। बोर्ड के अधिकारियों का कहना है कि यह भर्ती भी इसी साल की जाएगी और इसके अतिरिक्त माध्यमिक शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त स्कूलों में तीन हजार लिपिकों की भी भर्ती की जाएगी। तो इन स्कूलों में भी तीन हजार बाबुओं की भर्ती होगी। इसी तरह से उच्च शिक्षा विभाग ने सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में 2018 प्रवक्ताओं की भर्ती का प्रस्ताव उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को भेजा है। ये भर्तियां भी इसी साल होंगी।
विभाग के निदेशक अमित भारद्वाज ने बताया कि सभी जिलों से राजकीय महाविद्यालयों में भर्ती के लिए रिक्त पदों का प्रस्ताव मांगा गया है। तो यहाँ पर लिखा यह है कि ये चुनावी वर्ष है और सरकार के पास ये अंतिम मौका है अपनी छवि सुधारने की, जो छवि बिगड़ चुकी है छात्रों के बीच में रोजगार को लेकर के। तो इस साल इन विभागों की तैयारी है कि ज़्यादा से ज़्यादा विभागों में नौकरी निकाली जाए, चाहे वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो, चाहे वो परिषदीय अध्यापकों की भर्ती हो, चाहे वो लिपिकों की भर्ती हो या अन्य भर्ती हो। आज के बहुत सारे समाचार पत्रों में ये सूचना छपी हुई हैं। हालांकि नौ वर्ष में हमेशा से ऐसी सूचना छपती हैं, पिछले साल भी छपी हुई थी, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं था। आज वर्ष का पहला दिन है, इसलिए ज़्यादा नेगेटिव बातें नहीं करेंगे और भड़ास तो बाद में निकलेगी ही। लिखा है नगर निकायों में आएंगी सैंतालीस सौ से अधिक नौकरियां। यहाँ पर लिखा है नगर निकायों में अकेंद्रित सेवा के कर्मचारियों को उनके संवर्ग की नियमावली का तोहफा मिलेगा। वहीं सैंतालीस सौ से अधिक रिक्त पदों पर भर्तियां की जाएंगी। सरकार की मंशा के मुताबिक वर्षों से संविदा पर काम करने वाले कर्मचारियों को भी स्थायी करने की संभावना है। कुल मिलाकर के नगर निगमों में भी बहुत सारी जो भर्तियां हैं वो होंगी। लिखा है कि लगभग सैंतालीस सौ भर्तियां होंगी। इसमें जो पद हैं वो ईओ और सहायक अभियंता, अवर अभियंता, कर निरीक्षक, स्वास्थ्य निरीक्षक समेत कई पद ऐसे शामिल हैं जो है जिन पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से भर्तियां होनी है। और लिखा है कि इन पदों को भरने के लिए विभाग के स्तर पर अधियाचन तैयार किया जा रहा है, जिसे जल्द ही संबंधित भर्ती आयोग को भेज दिया जाएगा। लोक सेवा आयोग को भेजा जाएगा तो तुरंत विज्ञापन आ जाएगा। अधीनस्थ के बारे में कुछ नहीं कह सकते। संभावना है कि अगले अगले साल में भर्ती की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। इसके बाद में एक और गुड न्यूज है आप लोगों के लिए। लिखा है जियो से घरेलू कॉल पर आज से नहीं देना होगा कोई भी चार्ज। देश की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी रिलायंस जियो ने नए साल का तोहफा देते हुए पहली जनवरी 2021 से अपने नेटवर्क से देश के अन्य नेटवर्क पर अदर्स पर जो कॉल का पैसा लगता था कुछ पैसे, वो पैसे अब नहीं लगेंगे। अब आप किसी भी नेटवर्क पर कॉल करेंगे अनलिमिटेड फ्री रहेगा। नीचे लिखा है अभी तक जियो से जियो के नंबर पर कॉल करने में कोई शुल्क नहीं लगता था। कंपनी का कहना है कि दूरसंचार विभाग की तरफ से घरेलू वॉइस कॉल के लिए इंटरकनेक्ट यूजेस चार्ज आईयूसी की व्यवस्था अब खत्म हो गई है, जिसकी वजह से यह संभव हो पाया है। दूरसंचार नियामक ट्राई के निर्देशों का पालन करते हुए डॉट ने पहली जनवरी से आईयूसी को समाप्त करने का आदेश दिया है और लिखा है कि जियो जो कंपनी है वो फ्री कॉल के लिए हमेशा से प्रतिबद्ध थी। नीचे लिखा है कि जियो ने बताया कि नए और मौजूदा सभी ग्राहकों को मुफ्त कॉल की सुविधा मिलेगी। जिन ग्राहकों ने आगे का प्लान रिचार्ज किया हुआ है उन्हें भी अन्य नेटवर्क पर कॉल के लिए अब कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। कंपनी ने कहा कि वह मुफ्त कॉल के लिए हमेशा से प्रतिबद्ध थी और अब इसे पूरी तरीके से लागू किया जा रहा है। उल्लेखनीय है कि जियो से जियो पर कॉल करना हमेशा से मुफ्त रहा है। पिछले एक साल से अधिक समय से जियो के ग्राहकों को अन्य नेटवर्क पर कॉल के लिए प्रति मिनट छः पैसे का शुल्क देना होता था। तो ये ये हो गई आज की एक गुड न्यूज। और नीचे लिखा है कि एयरटेल और वोडाफोन आइडिया के ग्राहक पहले से ही सभी घरेलू नेटवर्क पर मुफ्त कॉलिंग की सुविधा पा रहे हैं। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा है पीसीएस का साक्षात्कार बने रोजगार की गारंटी। विद्यार्थियों ने मांग की है कि जो विद्यार्थी पीसीएस का साक्षात्कार दे चुके हैं उनको नौकरी दी जाए, या आगे जो विद्यार्थी पीसीएस का साक्षात्कार देंगे उन सभी विद्यार्थियों को, चाहे उनको नौकरी वो पीसीएस में सिलेक्ट हो या न सिलेक्ट हो, उनको नौकरी दिया जाए, वो अयोग्य नहीं होते हैं। प्रदेश की सबसे बड़ी पीसीएस परीक्षा के साक्षात्कार तक पहुँचने वालों के अनिवार्य चयन की मांग प्रतियोगियों ने की है। उनका तर्क है कि पीसीएस के साक्षात्कार में असफल अभ्यर्थी अयोग्य नहीं होते हैं, उनमें भरपूर योग्यता होती है, जरूरत है उन्हें उचित अवसर देने की। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को पत्र भेजा है और आयोग अध्यक्ष से नई पहल करने की गुहार लगाई है। आ, साल के अंत में दो विषयों का परिणाम जारी कर दिया है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में विद्यार्थी लगातार दबाव बना रहे थे इसके लिए, और लिखा है कि टीजीटी 2016 विज्ञान व अंग्रेजी में 2355 सफल, जितने पदों पर भर्तियां होनी थी उससे कुछ अधिक का रिजल्ट जारी किया गया है, ताकि अगर कोई अभ्यर्थी ज्वाइन नहीं करता है तो उसकी जगह दूसरे अभ्यर्थी को ज्वाइन करा दिया जाए। लिखा है लंबे इंतजार के बाद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी 2016 के दो विषयों का अंतिम परिणाम जारी कर दिया है। विज्ञान व अंग्रेजी विषय में कुल 2355 अभ्यर्थियों की मेरिट सूची में जारी की गई है और इनमें कुल रिक्त पदों से अधिक अधिक अभ्यर्थी पैनल में रखे गए हैं। और भी बहुत सारे विषय हैं जिनका विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं। सीबीएसई बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की जो परीक्षा है वो चार मई से दस जून के बीच में होंगी और परिषदीय विद्यालयों में तबादला सूची है वो जारी हो गई है। अड़सठ हजार आवेदन किए थे अध्यापकों ने कि उनका जो है स्थानांतरण कर दिया जाए, उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाए, लेकिन नियम और कानून होने की वजह से जैसे पुरुषों के लिए पाँच साल और महिलाओं के लिए दो साल की मान्यता है और इसकी वजह से इन सभी आवेदकों के जो ट्रांसफ़र है वो नहीं हुए और केवल इक्कीस हज़ार छः सौ पंचानवे सहायक शिक्षकों का जो तबादला है वो हो गया। उसकी जो सूची है कल देर रात जारी कर दी गई है। कुछ और सूचना है कि इस साल भीतर डीएलएड में नहीं हुए दाखिले सत्र शून्य घोषित किए जाने की आशंका, अभ्यर्थी परेशान। साल खत्म हो गया लेकिन डीएलएड के में दाखिले की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई और इस सत्र में दाखिले होंगे कि नहीं इसकी भी जानकारी कोई नहीं दे पा रहा है। इससे अभ्यर्थी परेशान है और माना जा रहा है कि यह सत्र शून्य घोषित कर दिया जाएगा। और उसके बाद में लिखा हुआ है कि बीएससी नर्सिंग व पैरामेडिकल की परीक्षा सात तारीख से बात हो रही डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय से संबंध T S Mishra college of nursing के बीएससी कॉलेज की और कॉलेज ऑफ पैरामेडिकल साइंस की। तो ये और नीचे लिखा हुआ है कि ए के टी यू दस तक भरे जाएंगे परीक्षा फॉर्म। अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने सत्र 2020-21 के विषम सेमेस्टर यूजी पीजी रेगुलर व कैरी ओवर परीक्षा के फॉर्म भरने की जो तिथि है वो 10 जनवरी तक बढ़ा दी है। उसके बाद में आज के समाचार पत्रों में कुछ भर्तियां भी निकली हुई हैं, जिन्हें आप लोग यहाँ देख सकते हैं। लिखा है कि सात हज़ार दो सौ अंठानवे कांस्टेबल पदों की भर्ती आ गई है, पदों की संख्या बढ़ा दी गई है। पहले पद छः हज़ार थे और अब जो पद हैं वो सात हज़ार दो सौ अंठानवे कर दिए गए हैं। लास्ट डेट है दस फरवरी। शैक्षणिक योग्यता लिखी है दसवीं और बारहवीं, वेबसाइट है H H S C dot G O V dot in. Uttar Pradesh विधानसभा से अभी भर्ती इसमें निकली हुई है विधानसभा सचिवालय की, और लिखा सत्तासी पद हैं ग्रुप बी व ग्रुप सी के मिलाकर के, और U P legislative assembly dot G O V dot in इस वेबसाइट पर जाकर के आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अलग अलग पद हैं और सबकी अलग अलग मान्यताएं हैं। इसके बाद में आ, वेस्ट बंगाल से भी निकली हैं कुछ भर्तियां, सोलह हज़ार पाँच सौ असिस्टेंट टीचर की, और उसके बाद में स्टाफ नर्स की भर्ती भी निकली हुई है। यहाँ देख सकते हैं आप लोग, जिसकी जो लास्ट डेट है वो आठ जनवरी है। वास्तव में ये जो भर्ती है ये उत्तराखंड की भर्ती है और इसकी जो पूरी जानकारी आपको U B T E R dot in पर आपको मिल जाएगी, यानी कि उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा परिषद जो है इसका फुल फॉर्म है और वहाँ से ये भर्ती निकली हुई है। अगली सूचना है, अब 21 जनवरी तक भरे जाएंगे पूर्व दशम छात्रवृत्ति के आवेदन। समाज कल्याण विभाग ने कक्षा नौ और दस के छात्र छात्राओं के लिए पूर्व दशम छात्रवृत्ति के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि अब बढ़ा दी है और अब 21 जनवरी तक आवेदन भरे जा सकेंगे। पहले आवेदन की अंतिम तिथि 1 दिसंबर थी। प्रमुख सचिव समाज कल्याण बी एल मीणा ने गुरुवार को छात्रवृत्ति की संशोधित समय सारणी जारी कर दी। आय पहचान पत्र का क्रमांक और आवेदन के क्रमांक आदि त्रुटियों को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र लखनऊ के पोर्टल पर स्टूडेंट सेक्शन में प्रदर्शित करने के लिए आवेदन को पूरा करने और फाइनल प्रिंट आउट निकालने से पूर्व तीन कार्य दिवसों का समय दिया गया है। ये हो गया आज का वीडियो। नमस्कार।